Hey guys, a very good वाला गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC वाला और SSC TOPTAK PW के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। और जैसे कि आप सभी जानते हैं, डेली सुबह सात बजे हम लोगों का एक बहुत प्यारा सा सेशन होता है Current Affair का। कुल मिलाकर के सुबह की शुरुआत जो होती है वो Current Affair के साथ होती है। और हम हमेशा आप लोगों से कहते हैं, आप जिस भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो जिसमें Current Affair आप लोगों का आता है, तो ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं क्योंकि आप सभी को पता है कि पढ़ना और सीखना बहुत कुछ होता है, लेकिन समय हमारे पास बहुत कम होता है इस वाले सेशन में। तो जैसे आ, मैं देखूं अजय हैं, डॉली हैं, सौरभ हैं, कमला है, स्मार्ट हैं, गायत्री हैं, इसके अलावा जैसे ऋषिकेश भी हैं, राहुल भी हैं, नन्ही कली भी हैं, ठीक है, श्रेया भी हैं, सौरभ भी हैं, डॉली हैं। भाई सभी को गुड वाला गुड मॉर्निंग। शुरू किया जाए गुड वाला गुड मॉर्निंग। राजेश, निशी, रचना, स्वाति, भानु, अमृत, और कौन है इसमें से? क्यूट भी हैं क्या कोई? बहुत स्पीड से कमेंट चल रहे हैं। आलोक है, दिल, अच्छा ईशा शर्मा है, ठीक है। तो मोहम्मद, शुरू किया जाए, शुरू किया जाए बच्चा पार्टी। चलो स्टार्ट करते हैं आज के प्यारे से सेशन को। ठीक है, ठीक है, ठीक है, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। चलो तो सबसे पहले शुरू करते हैं Current Affair. आज है सिक्सटीन्थ ऑफ फरवरी, यानी अगर मैं बात करूँ सोलह फरवरी, मेरा नाम है रिया राठौड़, आप जानते ही हैं। ठीक है, आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अच्छा, क्वेश्चन नहीं है कुछ, पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हम लोग हमेशा कवर करते हैं वही वाली चीज़ें हैं। जैसे मैं आपसे कहूँ कि आ, 2022 ICC men's T twenty world cup है ना, ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो ऑस्ट्रेलिया में। क्या आप मेरे को बता सकते हैं विनर कौन बना था, है ना? क्या आप बता सकते हैं विनर कौन था, है ना? दो आईसीसी दो हज़ार बाईस ICC men's T twenty world cup ये आयोजित किया गया है कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। साथ ही में 2024 ICC men's T twenty world cup ये आयोजित किया जाएगा कहाँ पर? तो यूनाइटेड स्टेट और वेस्ट इंडीज़ में। 2026 ICC men's T twenty world cup ये आयोजित होगा कहाँ पर? अपने प्यारे भारत में और श्रीलंका में, और मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा, आप याद रखिएगा। इसके बाद चलते हैं 2028 ICC men's T twenty world cup ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में, और 2030 ICC men's T twenty world cup ये इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड। अच्छा, जब मेल की हम लोगों ने बात कर ली तो विमेंस की भी तो हम लोग बात करेंगे ना। तो विमेंस की अगर हम बात करते हैं तो 2023 ICC women's T twenty world cup ये साउथ अफ्रीका में, 2024 ICC women's T twenty world cup Bangladesh. अच्छा हाँ, चलिए आगे चले। उसके बाद है 2026 ICC women's T twenty world cup ये कहाँ पर आयोजित होगा? तो ये आयोजित होगा इंग्लैंड में। तो मेंस का और विमेंस का, है ना, मेंस का और विमेंस का दोनों का आप लोगों को क्या रखना है, ध्यान रखना है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बनेगा वो बनेगा 2026 का, है ना, 2026 का, ठीक है, 2026 का ICC men's T twenty world cup India और श्रीलंका। आ, आज का पहले क्वेश्चन की तरफ रुख मोड़ते हैं। आज ये काम नहीं कर रहे हैं क्या?
एक सेकेंड, काम काम नहीं कर रहा है, चलो खैर छोड़ो। आज का पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है। अच्छा ये याद रखिएगा, अगर मैं आपसे ये कहूँ मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, एक अभियान शुरू किया गया है और इस अभियान के तहत, ठीक है, इस अभियान के तहत फाइलेरिया रोग को कब तक समाप्त करने का लक्ष्य जो है वो हम लोगों ने सेट किया है। तो फाइलेरिया रोग को हम समाप्त कर देंगे 2027 तक। जैसे आपने क्या कहा था कि जैसे मेघालय सरकार की अगर हम बात करते हैं तो 2023 के लास्ट तक क्या कर देगा, टीबी को समाप्त कर देगा। लेकिन वहीं भारत सरकार ने टारगेट कब तक का रखा है टीबी को समाप्त करने का, तो मैं वर्ष 2025 तक का, है ना, वर्ष 2025 तक का। अच्छा, हम लोगों ने मलेरिया को ख़त्म करने का लक्ष्य कब तक का रखा है? अगर मैं बात करूं मलेरिया की, तो मलेरिया हम लोग ख़त्म करेंगे 2030 तक, ठीक है। ठीक इसी तरीके से अगर आप देखते हो किसको लेकर के, तो एक फाइलेरिया। अच्छा, अगर आप फाइलेरिया की बात करोगे तो आपने हाथी पांव सुना होगा, एक रोग का नाम हाथी पांव है ना, हाथी पांव, जिसमें एक हाथ नॉर्मल और दूसरा पैर जो है वो मतलब सूज सा जाता है, बहुत बड़ा सा हो जाता है, ठीक है, तो उसी को फाइलेरिया कहते हैं। और इसको ख़त्म करने का टारगेट हम लोगों ने रखा है 2027 तक, ठीक है, 2027 तक इसको हम लोगों ने टारगेट रखा है। अच्छा, ये टारगेट रखा किसने है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा। अगर आप बात करोगे ministry of health and family welfare, अगर मैं आपसे बात करना चाहूँ परिवार, है ना, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री, और वर्तमान में आ, मतलब ये जो मिनिस्ट्री है ये है किसके पास, तो मनसुख मंडाविया के पास, है ना, मनसुख मंडाविया जी के पास ये इस समय क्या है, ये मिनिस्ट्री हो जाएगी। तो इतनी बातें आप लोगों को क्या रखनी है, ध्यान रखनी है, ठीक है। और आज का दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, रेयाना बरनावी ये किस देश के पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के एक मिशन में शामिल है? बस एक पर्सनल है, मतलब एक पर्सन है, उनका नाम आप याद रखिएगा, इनका नाम क्या बनेगा, रेयाना बरनावी, ठीक है, रेयाना बरनावी। जैसे आप लोगों ने नूरा अल मातुशी का नाम सुना था ना कि यूएई की या फिर अरब देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री वो बनी थी, ठीक इसी तरीके से एक नाम और अपनी डिक्शनरी में ऐड कर लेना, वो है रेयाना बरनावी का, ठीक है। तो यूएई है, बहरीन है, सिंगापुर है, या फिर अगर हम बात करें तो सऊदी अरब, ठीक है, पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के एक मिशन का हिस्सा होंगी, सऊदी अरब है। सिंगापुर किसने आंसर दिया? चलो, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा, सऊदी अरब, बिल्कुल ठीक है। मोहम्मद बिन सलमान, है ना, ये यहाँ के क्या हो जाएंगे, प्रधानमंत्री हो जाएंगे, मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन सलमान, सलमान है ना, मोहम्मद बिन सलमान। अच्छा, अगर हम कैपिटल की बात करें, कैपिटल यहाँ की क्या हो जाएगी, रियाद, है ना, रियाद। अच्छा, वहीं अगर आप करेंसी की बात करोगे तो सऊदी अरब रियाल, है ना, सऊदी अरब, सऊदी अरब रियाल, ये यहाँ की क्या हो जाएगी, ये यहाँ की कैपिटल हो जाएगी। आगे चलें। अच्छा, फुटबॉल एशिया कप याद है किसी को, 2027 वाला फुटबॉल एशिया कप, फुटबॉल है ना, football Asia cup, football Asia cup 2027 है ना, इसको भी होस्ट करेगा कौन? तो इसको भी होस्ट करेगा सऊदी अरब, है ना, सऊदी अरब, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनेगा। हाँ जी, आगे बढ़े, आगे बढ़े। 2027 की मेज़बानी कौन करेगा? फुटबॉल एशिया कप 2027 की मेज़बानी सऊदी अरेबिया। इतना हमारे लिए सफिशियंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ रुख मोड़ते हैं और अगला क्वेश्चन आप लोगों का क्या बनेगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है फरवरी 2023 में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम के भंडार की खोज करी है? एक्चुअल में होता यह था कि अब तक हम दूसरे देशों पर डिपेंड थे, जैसे लाइक अगर मैं बात करूँ चाइना वगैरह पर, किसको लेकर के, तो लिथियम को लेकर के। अब अपने यहाँ पर भी अगर लिथियम की खोज हो गई है तो हमारे लिए ये बड़ा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फरवरी 2023 में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की आप लोग बात करते हैं, है ना, zoological survey of India 1851, zoological survey of India 1851 में इसको क्या किया जाता है, स्थापित किया जाएगा, इसकी स्थापना करी गई है। अच्छा, हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछे तो कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है, कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। अच्छा, रिसेंटली इसके हेड अपॉइंट किए गए थे, कोई मुझे बताएगा? आप में से सिंगल स्टूडेंट है जिनको एस राजू का नाम याद हो? एस राजू का नाम, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या बनेगा? लद्दाख है, उत्तराखंड है, जम्मू कश्मीर है, या फिर अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश, है ना। एक रियासी डिस्ट्रिक्ट है, ये स्पेशली आप लोग याद रखना, Reasi district, R I Y A S I Reasi, या फिर अगर हम बात करें तो रियासी डिस्ट्रिक्ट, रियासी जिला, यहाँ पर खोज करी गई है। तो आंसर आप लोगों का क्या बनेगा? आंसर आप लोगों का बनेगा जम्मू कश्मीर। ऑप्शन आपका क्या है? सी, बिल्कुल ठीक है। आप में से एक सिंगल स्टूडेंट जो आंसर करे कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के इस समय चीफ जस्टिस जो है वो कौन अपॉइंट हुए हैं, है ना। लद्दाख, लद्दाख एंड जम्मू कश्मीर जो हाई कोर्ट है इसके चीफ जस्टिस जो अपॉइंट हुए हैं वो रिसेंटली कौन अपॉइंट हुए हैं? कल वाली क्लास में मैंने आप लोगों को जो है वो बताया हुआ है। आप लोगों को दो डेट याद रखनी है, एक है 5 अगस्त 2019 की, है ना, 5 अगस्त 2019 ये डिसीजन लिया जाता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख अलग-अलग यूनियन टेरिटरी बनेंगे। साथ ही में 31 अक्टूबर 2019 को क्या हो जाते हैं, ये अलग यूनियन टेरिटरी बन जाते हैं, है ना। इतना आपको याद रखना है। कल ही मैंने आप लोगों को बताया था, सर ज़रा ये कौन है, विनय यदुवंशी है, ज़रा देख लो, बहुत बीमार है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इग्लू कैफ़े कल ही हम लोगों ने पढ़ा था, इग्लू कैफ़े, है ना, इग्लू कैफ़े ये कहाँ पर खोला गया है, तो आप जानते हैं जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें, जम्मू कश्मीर है क्या कोई इसमें? हाँ जी।
कोटेश्वर सिंह, एन कोटेश्वर सिंह। अरे गजब, है ना, तुम तो बिल्कुल एकदम जो है खेल गए हैं, एन कोटेश्वर सिंह। चलो आगे बढ़े, बिल्कुल एकदम ठीक है भाई। हाँ जी, चलिए, बीडी मिश्रा जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं कहाँ के? लद्दाख के। अब देखो सुनने वाली बात, बात क्या बनेगी। एक तो आप लोगों ने ट्यूलिप फेस्टिवल यहीं पर सेलिब्रेट किया था, बोलो हाँ और ना मैम, ट्यूलिप फेस्टिवल। अच्छा ट्यूलिप छोड़ो, कांचोट फेस्टिवल याद है किसी को? कांचोट फेस्टिवल जैसे नॉर्मली हम लोगों के यहाँ पे करवा चौथ रखते हैं, ठीक उसी तरीके से जम्मू कश्मीर में क्या रखते हैं, तो महिलाएं तीन दिन तक फास्ट रखती हैं, कांचोट फेस्टिवल। अच्छा एक होता है आप लोगों का पुष्कर मेला और एक होता है पुष्कर महोत्सव। जब आप पुष्कर मेला की बात करते हो तो ये राजस्थान में है, लेकिन अगर मैं आपसे पुष्कर महोत्सव की बात करूँ, पुष्कर महोत्सव, पुष्कर महोत्सव, तो ये भी कहाँ पर सेलिब्रेट होगा? तो पुष्कर महोत्सव सेलिब्रेट होगा जम्मू कश्मीर में। अच्छा एक हम लोगों ने और पढ़ा था हैरात पर्व, याद है किसी को? कश्मीर प-, अ, कश्मीरी पंडितों के शिवरात्रि कहा जाता है हैरात, हैरात पर्व या हैरात फेस्टिवल। तो इतनी बातें आप लोगों को कहाँ तक याद, अ, इतनी बातें आपको याद रखनी है जम्मू कश्मीर से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन आप, अच्छा लिथियम एक ऐसा नॉन फेरस मेटल है, एल आई अगर आप बात करते हो तो, अच्छा ये नॉन फेरस मेटल है जिसका उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक व्हीकल और अन्य चार्जेबल बैटरी बनाने में किया जाता है। जो आपका फ़ोन वगैरह हो जाता है ना, उनको चार्ज वाले में, मतलब उसमें इसका क्या होता है, उसमें इसका यूज़ होता है, ठीक है। तो लूथी-, अ, लिथियम ऐसा नॉन फेरस मेटल है जिसका उपयोग मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक व्हीकल और अन्य चार्जेबल बैटरी बनाने में किया जाता है। अब आते हैं मुद्दे वाली बात पर। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो नए होंगे, तो बेटे सीधी सी बात है, नया सीखने की बजाय मेरा जो मेन फोकस होता है वो होता है कि आपको पुराना मैं रिवाइज़ करवा के चलूँ। दूसरी बात है, आप अगर एक बार कमेंट करते हैं तो आप यकीन नहीं मानेंगे, हर स्टूडेंट का एक बार मैं कमेंट मैं देख लेती हूँ। आप मेरी क्लास सिर्फ एक बार देखते होंगे, घर जाने के बाद इसी क्लास को मैं पाँच बार देखती हूँ, है ना, कभी-कभी पाँच बार से ऊपर भी हो जाता है। तो आप ये ना सोचिएगा कि आप टीचर की नज़रों में नहीं हैं, मेरे लिए मेरा हर स्टूडेंट मेरी नज़र के सामने है। आप अगर बार-बार कॉपी पेस्ट करते हैं तो मेरे को इरिटेशन होता है, मेरे को दिक्कत होती है, सीधी सी बात है। कल एक गलती हुई थी मुझसे, है ना, मैंने आईसीजी बोला था जबकि वो एनएसजी था। क्वेश्चन मैंने पढ़ा नहीं था, शायद मेरे ख्याल से फोर्थ या फिफ्थ वाला क्वेश्चन था। तो ऐसा नहीं है, कभी-कभी आपके कमेंट्स में नहीं देख पाती तो मैं चीज़ों को घर जाके एक बार वापस से रिकॉल करती हूँ। तो आप थोड़ी सी शांति बनाए रखें, आपके हर सवाल का जवाब मैं देती हूँ। एक बच्चा टेलीग्राम के लिए परेशान हो रहा था, बेटे तूने कल वाली क्लास देखी मेरी? लास्ट में अगर मैं आपसे कहूँ तो, तो अगर आप क्लास का दायरा बना के रखेंगे तो आप मेरे लिए सब कुछ हैं, ठीक है। और अगर आप चीज़ों को ख़राब करेंगे तो फिर देखो कम हम भी नहीं हैं, वाकिफ़ हैं आप, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
हाँ आगे बढ़ें, चलिए आगे देखते हैं कुछ चीज़ों को। तो महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2022 देने की घोषणा करी है और ये किसे देने की बात की गई है? तो महाराष्ट्र भूषण अवार्ड आप जानते हैं 1995 में, है ना, महाराष्ट्र भूषण अवार्ड, महाराष्ट्र भूषण अवार्ड, महाराष्ट्र भूषण अवार्ड, है ना, 1995 में इसकी स्थापना होती है। लेकिन फर्स्ट टाइम ये कब दिया जाता है? तो फर्स्ट टाइम ये दिया गया है वर्ष 1996 में, ठीक है। और महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दिया जाने वाला ये सबसे बड़ा अवार्ड है। आप ये याद रखिएगा, 25 लाख रुपया इसमें क्या मिलता है, कैश, है ना, 25 लाख रुपए, है ना, 25 लाख, है ना, इतना पैसा इसमें जो है वो मिलता है। वर्ष 2020 के लिए 2021 में दिया गया था आशा भोसले को, है ना, 2020 के लिए 2021 में दिया गया था किनको, आशा भोसले को। लेकिन इस समय ये जो पुरस्कार दिया गया है वो किनको दिया गया है? तो ये दिया गया है, अगर आप बात करोगे दत्तात्रेय नारायण, है ना, धर्माधिकारी साहब को। साथ ही में आप ये याद रखिएगा, आप किसी भी फील्ड में बहुत बेहतर काम करते हैं, चाहे वो सोशल वर्क आप बोल सकते हैं, चाहे आप किसी भी फील्ड में, चाहे आप, आप बोल सकते हैं कि फिल्मों के क्षेत्र में हो सकता है, कला के क्षेत्र में हो सकता है, साइंस के क्षेत्र में हो सकता है, समाज सेवा के क्षेत्र में हो सकता है, किसी भी फील्ड में, चाहे आप बहुत अच्छे एक्टर हों, है ना, तो उसके लिए ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। और इस बार किनको दिया गया? दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी को ये अवार्ड दिया गया है। अच्छा, इस समय महाराष्ट्र के जो सीएम हैं, भाई बवाल जो है वो इस सवाल पर होता है, इस समय जो सीएम है वो है एकनाथ शिंदे जी, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए कि महाराष्ट्र के जो नए गवर्नर अपॉइंट हुए हैं ये कौन अपॉइंट हुए हैं, ठीक है। महाराष्ट्र के जो नए गवर्नर हैं ये कौन अपॉइंट हुए हैं? तो याद रखिएगा रमेश बैस का नाम, है ना, रमेश बैस, ठीक है, रमेश बैस का नाम आप सभी को क्या रखना है, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अगला क्वेश्चन है, इयॉन मॉर्गन ने सभी शॉर्ट फॉर्मेट फ्रेंचाइजी क्रिकेट से सेवानिवृत्ति की घोषणा करी है और ये किस देश से बिलोंग करता है? इनका कहना है कि अब हम संन्यास ले रहे हैं, है ना, बाकी चीज़ों तो, तो पहले ले चुके हैं, लेकिन अब ये कह रहे हैं, अब हम सुनो ऐसा है कि अब हम क्या कर रहे हैं, शॉर्ट फॉर्मेट फ्रेंचाइजी क्रिकेट से भी अब हम संन्यास ले रहे हैं। तो ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है, जर्मनी है, या फिर अगर मैं बात करूँ इंग्लैंड, है ना, कुछ का इंग्लैंड है, कुछ का ऑस्ट्रेलिया आंसर आ रहा है भाई। चलिए, तो करेक्ट आंसर आप सभी का क्या बनेगा, ऑस्ट्रेलिया है, फ्रांस है, जर्मनी है या इंग्लैंड है? जिनका आंसर इंग्लैंड आ रहा है, है ना, बहुत सारे लोग ऑस्ट्रेलिया, बहुत सारे इंग्लैंड दे रहे हैं, कितने कंफ्यूज हो तुम, हैं सारे के सारे। चलो आंसर आपका क्या बनेगा, ऑस्ट्रेलिया, जितने लोगों का आंसर आ रहा है, है ना, हाँ ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया, पक्का?
है ना। तो आंसर आप लोगों का क्या बनेगा? इंग्लैंड आंसर आ रहा है बहुत सारे लोगों का, है ना, है ना। कुछ लोग दे रहे हैं, अगर मैं कहूँ तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से भी अपडेट है, ऐसा नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया से आज के सेशन में अपडेट नहीं है। अच्छा, दो प्लेयर और हैं, अगर आप चाहें तो आप उनका नाम मुझे बता सकते हैं, है ना। दो प्लेयर और हैं जिनका नाम आप मुझे बता सकते हैं। इंग्लैंड आपका एकदम ठीक है, है ना, जिनका आंसर आ रहा है। अगर हम बात करें तो ऑप्शन आपका क्या बनेगा? ऑप्शन आपका डी, यानी इंग्लैंड आपका बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन आपका डी, ठीक है। इयान मॉर्गन, ऑलरेडी बहुत सारे, कामरान अकमल, हाँ बिल्कुल कामरान अकमल। चलो आगे बढ़ते हैं। तो कुछ नाम हम लोगों ने पढ़े थे, जैसे किस देश के अनुभवी विकेट कीपर है कामरान अकमल, कल ही हम लोगों ने पढ़ा था। तो कामरान अकमल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दिया। भारतीय तेज गेंदबाज हैं जोगिंदर शर्मा, और जोगिंदर शर्मा ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी। और इनका संबंध जो है वो किस स्टेट से है? जोगिंदर शर्मा का पाकिस्तान। चलो तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा भाई? पाकिस्तान वालों। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जोगिंदर शर्मा जी, तो जोगिंदर शर्मा का संबंध कहाँ से होगा? तो इनका संबंध बनता है कहाँ से? तो इनका संबंध बनता है हरियाणा से। आगे चलते हैं, फुटबॉल खिलाड़ी है टॉम ब्रेडी, और टॉम ब्रेडी ने भी कहा है कि अब भाई मैं संन्यास ले रहा हूँ, ठीक है। तो टॉम ब्रेडी कहाँ से बिलोंग करते हैं? अमेरिका से। साथ ही में अगर आप देखेंगे अनुभवी सलामी बल्लेबाज हैं मुरली विजय, इनका नाम आप सभी को याद रखना है। और जब आप मुरली विजय की बात करोगे तो ये कहाँ से या फिर किस स्टेट से बिलोंग करते हैं ना, मुरली विजय, है ना। बस इतना याद रखिएगा कि अपने प्यारे भारत से बिलोंग करते हैं। और इन्होंने भी क्या कर दिया है, इन्होंने भी संन्यास की घोषणा कर दी है। तमिलनाडु, अरे गजब। चलो आगे बढ़े तो दो नाम और याद रखने हैं। टॉम ब्रेडी का नाम आपको याद रखना है, इयान मॉर्गन इंग्लैंड से, टॉम ब्रेडी की बात करोगे अमेरिका से, साथ ही में मुरली विजय की बात करोगे अपने प्यारे भारत, और भारत में भी अगर स्टेट पूछ ले तुमसे तो स्टेट आपका क्या बनेगा? स्टेट आपका बनेगा तमिलनाडु। दो नाम हम लोगों ने और सीखे हैं बहुत अच्छे तरीके से। एक हम लोगों ने फॉरवर्ड करीम बेंजेमा का नाम सीखा है और एक हम लोगों ने कप्तान ह्यूगो लॉरिस का नाम सीखा है। इन्होंने भी क्या कर दिया, इन्होंने भी संन्यास की घोषणा कर दी। लेकिन ये याद रखिएगा कि फॉरवर्ड करीम बेंजेमा ये फुटबॉलर हैं, ये क्रिकेटर नहीं है, ठीक है। फॉरवर्ड करीम बेंजेमा ये फुटबॉलर हैं और इनका संबंध किससे होगा? फुटबॉल से। एफ फॉर फ्रांस, अरे क्लैपिंग हो जाए सबके लिए। चलो कप्तान ह्यूगो लॉरिस ये भी किससे संबंधित है? तो ये भी फुटबॉल से संबंधित है। पता चले क्रिकेट पढ़ते पढ़ते क्रिकेट आंसर ना आ जाए सब लोगों का, ठीक है। चलो तो फॉरवर्ड करीम बेंजेमा फ्रांस से, साथ ही में अगर आप याद रखोगे कप्तान ह्यूगो लॉरिस, इन्होंने भी इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास की घोषणा कर दी है, भी बिलोंग करते हैं कहाँ से? तो फ्रांस से। दो नाम और आप सभी ने देखा है, हाशिम अमला का नाम, ठीक है, इनका संबंध क्रिकेट से है।
हाशिम अमला का नाम, इनका संबंध क्रिकेट से है। और ड्वेन प्रिटोरियस की अगर आप बात करते हैं तो इनका संबंध किससे है? इनका संबंध भी क्रिकेट से। दोनों के दोनों बिलोंग कहाँ से करते हैं? साउथ अफ्रीका से ना। हाँ जी, दोनों के दोनों बिलोंग कहाँ से करते हैं? तो साउथ अफ्रीका से। आगे बढ़ते हैं, देखो देश भर के दिव्यांग, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, वन लाइनर के तौर पे इसको ध्यान रखिएगा। देश भर के दिव्यांग, ये कौन है जो ये कह रहा रिकॉर्डेड क्लास है, बेटे पढ़ ले हैं, सुबह सात बजे Current Affairs की क्लास कौन रिकॉर्डेड देता है, मेरे को तो आज तक समझ नहीं आया। खैर आगे आओ। देश भर के दिव्यांग उद्यमियों और कारीगरों के उत्पादों और शिल्प कौशल का प्रदर्शन करने के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, यानी अगर आप बात करते हैं ministry of social justice and empowerment, है ना, ministry of social justice and empowerment के द्वारा 16 से 25 फरवरी तक, 16 से लेकर के 25 फरवरी तक, है ना, 16 से लेकर के 25 फरवरी तक किस शहर में दिव्य कला कला मेला, अंग्रेजी वालों तुम भी यही याद रखना, दिव्य कला मेला, ठीक है, D I V Y A, Divya Kala Mela, है ना, दिव्य कला मेला, दिव्य कला मेला। इसका आयोजन जो किया जा रहा है, मुंबई है, जयपुर है, बैंगलोर है, या फिर अगर हम बात करें तो ग्रेटर नोएडा, है ना। आंसर सभी का क्या बन रहा है, कुछ का नोएडा है, कुछ का जयपुर है, कुछ का बैंगलोर है, कुछ का ग्रेटर नोएडा है। मुंबई क्यों नहीं हो सकता, मुझे ये बताओ ज़रा एक बार सारे के सारे, मुंबई आंसर क्यों नहीं हो सकता है, बताओ ज़रा फटाफट से। मुंबई है, जयपुर है, बैंगलोर है, या फिर अगर हम बात करें तो ग्रेटर नोएडा, ठीक है। तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा 16 से लेकर के 25 फरवरी तक किस शहर में दिव्य कला मेला आयोजित किया जाएगा? तो मुंबई है, जयपुर है, बैंगलोर है, ग्रेटर नोएडा है। नोट्स आपका जो टेलीग्राम ग्रुप चैनल है Current Affair बाय SSC वाला, तुम रुकते नहीं हो देर तक, तुम्हारी यही आदत तो ख़राब है, है ना, तुम रुकते नहीं हो देर तक, यही आदत तो तुम्हारी ख़राब है। चलो तो करेक्ट आंसर आपका क्या बन गया, मुंबई। बस इतना याद रखना। एक काला घोड़ा फेस्टिवल भी हम लोगों ने पढ़ा है, तो अगर आपसे काला घोड़ा फेस्टिवल पूछा जाए, काला घोड़ा फेस्टिवल, फेस्टिवल अगर हम काला घोड़ा फेस्टिवल की बात करते हैं तो इसका संबंध भी कहाँ से होगा, तो इसका संबंध भी मुंबई से ही होगा। याद है किसी को? मुंबई कुछ समय पहले ही हम लोगों ने पढ़ा था। कैपिटल किसकी है? महाराष्ट्र की, ठीक है, कैपिटल किसकी है? महाराष्ट्र की। चलो तो बस इतना याद रखना, ministry of social justice and empowerment के द्वारा दिव्य कला मेला इसको आ, इसको शुरू किया जाएगा। आज 16 तारीख है ना, तो 16 से लेकर के 25 तक ये चलेगा। बस ये याद रखना कि जो दिव्यांग उद्यमी होते हैं, यानी कि मतलब जो फिजिकली डिसेबल एंटरप्रेन्योर होते हैं, उनके द्वारा, है ना, उनकी कला का प्रदर्शन जो है वो इसमें किया जाएगा। इतना काफ़ी है, ठीक है, इतना हमारे लिए क्या हो जाएगा, काफ़ी है। आगे चलते हैं, प्रेसिडेंट कलर, ये याद होगा आप लोगों को, जब कोई भी आप बोल सकते हैं कि पुलिस जब बहुत बेहतरीन काम करती है उस दरमियान, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि सेना में, है ना, जब कोई अच्छा काम करता है तो उस दरमियान ये अवार्ड जो है वो दिया जाता है। तो प्रेसिडेंट कलर किसी भी सैन्य या पुलिस इकाई को देश के लिए देश के लिए की गई असाधारण सेवा के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 2023 में प्रेसिडेंट कलर जो अवार्ड है ये प्रदान किया है, और ये किन्हें प्रदान किया है? एक सेकेंड आप रुक जाइएगा, मैं थोड़ा सा एक बार आपका कमेंट वाला चीज़ देख लूँ, ठीक है। चलो, हाँ, मतलब थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी तो अब शुरू करते हैं। आ जाओ, ध्यान से देखो। और मेरा ये भी काम नहीं कर रहा बोर्ड भी, ये परेशान हो रहे हैं तब से। दो दो। अच्छा ये बताओ वॉइस आ रही है? सर एक बार वॉइस चेक कर लो, वॉइस आ रही है, है ना? चलो अब शुरुआत से शुरू करते हैं, बहुत देर हो गई है, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान से देखिएगा, चीज़ों को हम लोग करते हैं। देखो, प्रेसिडेंट कलर किसी भी सैन्य या पुलिस इकाई को देश के लिए की गई असाधारण सेवा के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने 2023 में प्रेसिडेंट कलर ये प्रदान किया है, यानी अवार्ड ये प्रदान किया है किसको? तो उत्तर प्रदेश को, हिमाचल प्रदेश पुलिस को, असम पुलिस को, या फिर अगर हम बात करें तो हरियाणा पुलिस को, है ना। तो आंसर आप लोगों का क्या बनेगा? आप ये याद रखिएगा 1952 में ये फर्स्ट टाइम दिया गया था। 1952 में, 1952 में फर्स्ट टाइम, है ना, फर्स्ट टाइम ये अवार्ड दिया गया था उत्तर प्रदेश पुलिस को, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश पुलिस को, है ना। और उस समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि 2021 की अगर हम बात करते हैं तो 2021 में ये अवार्ड किनको मिला था? तो हिमाचल प्रदेश पुलिस को। लेकिन अगर आप 2022 की बात करेंगे तो 2022 में ये अवार्ड किसको मिला था? असम पुलिस को। लेकिन बात 2023 की हो रही है ना, तो आंसर आपका क्या बनेगा?
हाँ जी, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बनेगा? तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका हरियाणा पुलिस, ठीक है। इतना आप लोगों को याद रखना है। अच्छा, हरियाणा से एक बात और याद आती है, मतलब मेरे को तो दिमाग में सबसे पहले यही आता है। अगर हम हरियाणा की बात करें तो देखो, सबसे पहले तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स आपको याद आने चाहिए। Khelo India, Khelo India youth youth games है ना, खेलो इंडिया यूथ गेम्स। अब खेलो इंडिया यूथ गेम्स की अगर हम बात करते हैं तो कौन सा एडिशन था? फोर्थ वाला एडिशन, ये हो चुका मैम, कुछ नया बताओ। अच्छा, इसका मैस्कॉट क्या था? तो धाकड़ इसका मैस्कॉट था। अगर मैं तुमसे कहूं कि देश का पहला ग्रेन एटीएम, G R A I N, देश का पहला ग्रेन एटीएम। अच्छा, ये याद रखिएगा, गोल्ड एटीएम ये हैदराबाद में है, है ना, ये दिमाग में रखिएगा। गोल्ड एटीएम ये कहाँ पर होगा? तो ये होगा आपका हैदराबाद में, हैदराबाद में। लेकिन ग्रेन एटीएम या फिर अगर हम बात करें तो अनाज वाला एटीएम है ना, अनाज एटीएम ये कहाँ पर होगा? हरियाणा में। अच्छा, सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन अगर आपसे पूछा जाता है, सबसे बड़ा EV charging charging station station है ना, सबसे बड़ा ईवी चार्जिंग स्टेशन ये भी हरियाणा में है। अच्छा, हरियाणा की ही अगर हम बात करते हैं तो एकमात्र इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, आपको याद आएगा, वो कौन सा हो जाएगा? तो वो हो जाएगा आईएसए, है ना, इंटरनेशनल सोलर अलायंस। इस समय हेड कौन है? अजय माथुर इस समय इसके हेड है, अजय माथुर, अजय माथुर ये इस समय इसके हेड है। आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, कोप 21 में इसकी स्थापना करी गई थी सोलर एनर्जी का विस्तार करने के लिए। किसके सहयोग से? तो इंडिया और फ्रांस के सहयोग से, है ना, भारत और फ्रांस के सहयोग से, इंडिया प्लस फ्रांस के सहयोग से। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर मिलेगा? तो ये भी आप लोगों को कहाँ पर मिलेगा? हरियाणा में। अच्छा, ये सब छोड़ो, है ना, विश्व की सबसे बड़ी जंगल सफारी, ठीक है, विश्व की सबसे बड़ी जंगल सफारी ये भी कहाँ पर बनने जा रही है? तो ये भी बनेगी आपकी हरियाणा में। अच्छा, देश का पहला हेली हब, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, देश का पहला हेली हब, है ना, देश का पहला हेली हब ये भी कहाँ पर बना है? तो ये भी आपका हरियाणा में। तो इतनी चीज़ें, अच्छा इतनी बार से हरियाणा हरियाणा पढ़ लिए हैं। अच्छा, मनोहर खट्टर साहब की इस समय यहाँ पर क्या है? तो सरकार है। लेकिन क्या आप गवर्नर का नाम बताएंगे मुझे? मुझे बड़ा अच्छा लगेगा अगर आप गवर्नर का नाम बताएंगे। ज़रा कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। हाँ, आ ऐप पर Current Affairs के बेटे पढ़ लो, Current Affair ऐसा सब्जेक्ट है जो तुम्हारे दैनिक जीवन का विषय है। सोचो एक दिन छोड़ के दूसरे दिन तो पॉसिबल नहीं है ना। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। मैं मान सकती हूँ जो लोग नए हैं उनको राइटिंग से इशू हो सकता है, क्योंकि मेरी राइटिंग मुझे खुद को नहीं समझ आती, लेकिन एक चीज़ को हम दो बार रिपीट करते हैं, ये भगवान ने गुण दिया है, तो तब तक आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो इस बार वाला प्रेसिडेंट कलर अवार्ड जो है वो किसको मिला है? तो वो मिला है हरियाणा पुलिस को। अच्छा ये बताओ, इस बार सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन भी तो बना था, याद है किसी को? सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन जो इस बार बना था बंडारू दत्तात्रेय। अरे गजब। चलो तो इस बार सर्वश्रेष्ठ पुलिस स्टेशन जो बना था वो कौन सा बना है, फटाफट आंसर करो। फरवरी 2023 में ललिता लाजमी का निधन हो गया और इनका संबंध जो है वो किससे, बस एक व्यक्ति, मतलब एक पर्सनैलिटी है, उनका नाम याद रखिएगा, इनका नाम हो जाएगा ललिता ओडिशा अक्सा पुलिस स्टेशन। हाँ जी, अक्सा पुलिस स्टेशन कहाँ का था? तो उड़ीसा का था। आगे चलते हैं, फरवरी 2023 में ललिता लाजमी का निधन हो गया। क्या ये पेंटर थी? पेंटर को हिंदी में कहते हैं चित्रकार, जो चित्रकारिता करता है, चित्रकार। ठीक है, एक्टर का मतलब क्या होता है? तो जो अभिनेता है, है ना। आप बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हैं क्योंकि आप फैन हैं बहुत सारे अभिनेताओं के। ठीक है, साइंस का मतलब वाकिफ हैं आप, और साथ ही में सोशल सर्विस का मतलब क्या होता है? तो सोशल सर्विस का मतलब होता है समाज सेवा। ठीक है, समाज सेवा। आगे बढ़े, आगे चले। हाँ जी, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन की अगर हम बात करें ए। अच्छा, अब तक जितने तुम लोगों ने निधन पढ़े करवा दिए जाएं एक नज़र में, फटाफट से सुनते जाना बस केवल। देखो एक नाम और याद रखिएगा, आपने इनको ऑलरेडी देखा होगा लेकिन कभी इमेज नहीं देखी होगी इनकी। ध्यान से देखो, नुक्कड़ और लगान के लिए जाने वाले, है ना, लगान के लिए जाने जाने वाले अभिनेता हैं और इनका भी निधन हो गया, जावेद खान अमरोही। तो रिसेंटली पास अवे हुए हैं, है ना, जावेद खान अमरोही। तो ये है क्या? तो ये एक्टर थे, ठीक है, जावेद एक्टर जावेद खान अमरोही ये एक्टर थे। साथ ही में अगर मैं बात करूं कार्लोस सौरा का निधन, ये कल वाली क्लास में आपको मैंने पढ़ाया था, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड इनको मिल चुका है। तो कार्लोस सौरा, ठीक है, ये भी क्या थे? तो ये निर्देशक थे, यानी स्पेनिश डायरेक्टर थे। उसके बाद है किस देश के पूर्व राष्ट्रपति, इनका नाम जरा आंसर करिएगा आप सभी के सभी, है ना, परवेज मुशर्रफ का नाम, ठीक है, परवेज मुशर्रफ का नाम। सर अरमान को ब्लॉक करो, ठीक है। देखो परवा, परवेज मुशर्रफ का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया है, तो कहाँ के थे ये? पाकिस्तान ना। हाँ, तो आंसर आपका क्या बनेगा मैम? पाकिस्तान के। पाकिस्तान के ये क्या रह चुके हैं? पाकिस्तान के ये फॉर्मर प्रेसिडेंट ये रह चुके हैं, है ना, राष्ट्रपति रह चुके हैं पाकिस्तान के, पाकिस्तान के। I hope ये तीनों नाम आप सभी ने मेरे से सुने होंगे, ये वाला नहीं सुना होगा क्योंकि ये मैंने तुम्हें नहीं पढ़ाया, ये न्यू था, है ना, कल या परसों की ही अपडेट थी इस वजह से। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रसिद्ध हिंदी अगर आपसे बात किया जाए, एक एक नाम और याद रखना है आपको, और वो नाम बनेगा किनका? तो वाणी जयराम का। ठीक है, और ये जो वाणी जयराम है ये कौन है? तो ये है सिंगर। ठीक है, तो वाणी जयराम ये भी रिसेंटली पास अवे हुई हैं, तो ये क्या है? ये थी सिंगर। अच्छा, फिल्म निर्माता है विश्वनाथ, इनका भी क्या हो चुका है? के विश्वनाथ, इनका भी निधन हो चुका है। ठीक है, के विश्वनाथ। कुछ नाम और हैं, जैसे पूर्व लॉ मिनिस्टर हैं, इनका निधन हो गया था, कानून मंत्री, और इनका नाम क्या बनेगा? शांति भूषण।
ठीक है, शांति भूषण। अच्छा, ये कानून मंत्री थे तो सही, लेकिन किसके समय में थे? तो किसके समय में होंगे? मोरारजी देसाई के समय में, है ना, मोरारजी देसाई के समय में, बस ये याद रखना है, कुछ ध्यान नहीं रखना। इनके जब आप नाम डेली देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। तो शांति भूषण, इनका निधन हो गया, ये कानून मंत्री हैं, साथ ही में सामाजिक कार्यकर्ता है प्रभाबेन शाह, ठीक है। तो इनका संबंध किससे होगा? प्रभाबेन शाह का, तो इनका संबंध हो जाएगा समाज सेवा से। साथ ही में पीए मलेश का नाम भी आप याद रखिएगा, और ये भी कौन थे? तो ये भी सामाजिक कार्यकर्ता थे, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए आगे चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया का पुरुष test player of the year का अवार्ड अब महान स्पिनर शेन वॉर्न के नाम से दिया जाएगा। सबसे बड़ी बात है, जब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में, है ना, ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें तो पुरुष test player of the year, है ना, अगर हम बात करते हैं मेल के बारे में तो test player of the year, test player of the year, है ना, test player of the year, ये जो अवार्ड है ये किसके नाम पर जाना जाएगा? तो ये शेन वॉर्न के नाम पर जाना जाएगा, शेन वॉर्न के नाम पर, ठीक है। और ये पहला अवार्ड है और ये अभी किसको मिला है शेन वॉर्न के नाम से, बस आपको इतना ही बताना है। कुछ नाम आपके सामने हैं, जैसे डेविड वार्नर की बात करेंगे, स्टीव स्मिथ की बात करते हैं, उस्मान ख्वाजा हैं, और इसके अलावा एक कौन हो जाएंगे, मार्कस स्टोइनिस, ठीक है। ओडीआई प्लेयर की अगर आप बात करोगे, ओडीआई प्लेयर है ना, इसका अवार्ड जो मिला है ये डेविड वार्नर को मिला था, ODI player of the year, ठीक है। वही एक नाम और याद रखना है आपको, मार्कस स्टोइनिस का, ठीक है। और इनकी अगर हम बात करेंगे T twenty cricketer of the year का अवार्ड इनको मिला था ऑस्ट्रेलिया में, T twenty cricketer, cricketer of the year, है ना, of the year, ODI cricketer, cricketer है ना, of the year, of the year, ठीक है। तो आंसर आपका क्या बनेगा? उस्मान ख्वाजा। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल ठीक है, उस्मान ख्वाजा। स्मिथ, स्टीव स्मिथ वालों यहाँ आओ, लाइन से सारे के सारे स्टीव स्मिथ दे रहे हैं, ऐसा नहीं होगा ना, गलत बात है ना। आगे बढ़े, चलिए। हाँ, सबका चालान जो है वो कटा, ऐसा कुछ वाला है क्या? ठीक है, आंसर आपका क्या बनेगा? आंसर बनेगा आप लोगों का उस्मान ख्वाजा, जितने लोगों का आंसर है एकदम ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। हाँ, ये तो गलत हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में ट्राइफेड आदि महोत्सव समारोह का आयोजन करेंगे। कब से कब तक? आज है ना 16 फरवरी, है ना, 16 फरवरी से लेकर के 27 फरवरी तक, है ना। ये याद रखिएगा, ट्राइफेड्स आदि महोत्सव कई बार आपके एग्जाम में पूछा भी गया है। ट्राइफेड आदि महोत्सव, आदि महोत्सव कब से कब तक आयोजन किया जाना है? तो 16 से लेकर के 27 फरवरी तक इसका आयोजन किया जाना है। कहाँ पर? तो आंसर बन गया दिल्ली सभी का, ऑलमोस्ट सबका आंसर दिल्ली है। तो आंसर आपका क्या बनेगा? गांधीनगर। अरे गजब, चलो आंसर क्या बनेगा? दिल्ली, है ना। गांधीनगर डिफेंस एक्सपो 2022, है ना। गांधीनगर क्या बनेगा? डिफेंस एक्सपो 2022। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं इस समय ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर जो है वो है कौन, है ना? ट्राइबल अफेयर्स या फिर मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स या tribal affairs, affairs minister, minister ये है कौन? क्योंकि उद्घाटन तो यही करने वाले हैं। तो आंसर क्या बनेगा? अर्जुन मुंडा। अरे गजब, है ना, अर्जुन, अर्जुन मुंडा, ठीक है, अर्जुन मुंडा। आगे बढ़े, <clears throat> अर्जुन, अर्जुन, अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। हम्म, आज आंकड़ा जो है वो 300 पार हो जाना चाहिए, ऐसा मेरे को फील हो रहा है अंदर से। ना तुम आते नहीं हो सुबह सुबह, का कि तुम उठते नहीं हो। आओ खैर, अर्जुन मुंडा, बस ये याद रखना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेजर, अ, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम में ट्राइफेड के आदि महोत्सव समारोह 16 से लेकर के 27 फरवरी तक उद्घाटन करेंगे। कहाँ पर करने वाले हैं? दिल्ली में। क्वेश्चन 10 है, एक नाम याद रखना है जिनका नाम है ग्रेस स्क्रीवेंस, ठीक है, ग्रेस स्क्रीवेंस का नाम याद रखना है। जैसे आईसीसी की बात करते हो तो दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। जनवरी से शुरुआत हो चुकी है, दिसंबर तक हम लोग जो है वो जाने वाले हैं समय के साथ साथ, तो चीज़ों को साथ लेकर के चलेंगे। तो आईसीसी की अगर आप बात करोगे तो ये हर साल क्या चुनती है? ये हर साल प्लेयर ऑफ द मंथ चुनती है। Player of the month, player of the month. अच्छा, प्लेयर ऑफ द मंथ की अगर हम बात करें तो मेन में भी चुनेगी और वुमेन में भी चुनेगी। और अच्छा, इस बार अगर हम वुमेन की बात करते हैं तो वुमेन में किनको चुना गया है? तो वुमेन में चुना गया है ग्रेस स्क्रीवेंस को, है ना, ई एन, है ना, ई एन सी ई, ठीक है, एन एस ई, है ना। और एक की अगर हम बात करते हैं तो एक मेल में चुना जाता है, ठीक है। अच्छा, इसमें से सबसे पहले तो ये बताओ जो लोग इसमें वो हैं कि आईसीसी की जो स्थापना है ये कब हुई है, है ना। मेल फीमेल तो हम बाद में देख लेंगे, मेल है और फीमेल है, फीमेल है ना, मेल फीमेल तो हम लोग बाद में देख लेंगे, लेकिन आप सबसे पहले ये बताओ कि आईसीसी की स्थापना जो है वो होती कब है? 1909 पक्का <clears throat> है ना, 1909, ठीक है, 1909। चलो, तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? 1909 में। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? दुबई में इसका हेडक्वार्टर हो जाएगा। इस समय ग्रेग बर्कले, है ना, ग्रेग बर्कले ये इस समय इसके क्या हो जाएंगे? अध्यक्ष हो जाएंगे। सीईओ की अगर हम बात करें तो जियोफ अर्लाडिस, जियोफ अर्लाडिस ये इस समय इसके क्या होंगे? ये इस समय इसके सीईओ हो जाएंगे। मेल की अगर हम बात करेंगे तो शुभ।
शुभमन, है ना, शुभमन गिल का नाम आप सभी को याद रखना है अगर आप जब मेल की बात करते हैं। फीमेल की अगर आप बात करोगे तो ग्रेस स्क्रेविंस को, और ये कहाँ की प्लेयर हैं, तो इंग्लैंड है, जापान है, पाकिस्तान है या बांग्लादेश है। आंसर आप सभी का क्या बनेगा, है ना, आंसर आप लोगों का क्या बनेगा, आंसर आप लोगों का बनेगा इंग्लैंड, है ना। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ए बिल्कुल ठीक है, इंग्लैंड, ठीक है। तो मेल और फीमेल दोनों का आप लोगों को याद रखना है, स्पेशली जो इंपॉर्टेंट बनते हैं वो बनेंगे मेल, क्योंकि men's player of the month जनवरी 2023 शुभमन गिल, ठीक है। आप जानते हैं तीनों फॉर्मेट में ये शतक लगा चुके हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में, ठीक है, तीनों फॉर्मेट में ये शतन, शतक लगा चुके हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, चौथे आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन का उद्घाटन ये किया गया है और ये कहाँ पर किया गया है, दिल्ली है, मुंबई है, कोलकाता है या फिर हैदराबाद है, आंसर करो, ठीक है। हाँ, कौन सी कंट्री से, इंग्लैंड से हैं, ठीक है, कौन सी कंट्री से हो जाएंगी, तो ये हो जाएंगे इंग्लैंड से, ठीक है। आगे बढ़े, <clears throat> चलो क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से देखो, उसके बाद आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। हम्म, चौथे आसियान युवा शिखर सम्मेलन, है ना, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, है ना, उनके द्वारा इसका क्या किया गया, उद्घाटन किया गया है। Ministry of culture, ministry of, ministry of culture, ministry of culture इस समय है किनके पास, तो जी किशन, जी किशन रेड्डी, है ना, जी किशन रेड्डी के पास इस समय ये है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है। एक बात और होती है, अगर आप आसियान की बात करेंगे, आसियान के बारे में, तो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट बनता है कि 1967 में, वर्ष 1967 में इसकी क्या हो जाएगी, इसकी स्थापना हो जाएगी। अच्छा, मेंबर अगर आपसे पूछे तो 10 इसमें क्या हो जाएंगे, 10 इसमें मेंबर हो जाएंगे। साथ ही में अगर हम बात करते हैं कि आसियान का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर होगा, तो हेडक्वार्टर हो जाएगा इसका जकार्ता में, है ना। जकार्ता की अगर हम बात करें तो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, ठीक है। आ, जैसे आप लोगों ने बात करी थी जी ट्वेंटी को लेकर के, सार्क को लेकर के, बिम्स्टेक को लेकर के, तो क्या इंडिया इसका मेंबर है? अगर आपसे पूछा जाए कि क्या भारत आसियान का मेंबर है, तो आपका आंसर क्या बनेगा कि नहीं मैम, भारत इसका मेंबर नहीं है, ठीक है। हाँ बिल्कुल एकदम ठीक कहा कि टेन इसमें क्या हो जाएंगे, टेन इसमें मेंबर है। खैर पहले क्वेश्चन का आंसर जो आपका निकलेगा वो हैदराबाद बनेगा, ठीक है। क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, हैदराबाद, ठीक है। आप ये याद रखिएगा कि अगर हम बात करते हैं तो आसियान के साथ जो हमारे रिलेशन शुरू हुए हैं, है ना, ये आप में से किसी को सिंगल स्टूडेंट को याद है कि आसियान देशों के साथ हमारे रिलेशन जो है वो काफ़ी अच्छे हैं?
तो चौथे आसियान भारत युवा शिखर सम्मेलन और इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है हैदराबाद, ठीक है। आगे चलें, आगे बढ़ें। हाँ जी, तो आंसर आपका क्या बनेगा? हैदराबाद। अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि अगर हम बात करें किसको लेकर के, तो तिमोर लेस्ते की अगर आप बात करते हैं तो ये इसका इलेवेंथ मेंबर बनने को तैयार है, यानी परमिशन मिल गई है कि ये इसका क्या बनेगा, ये इसका इलेवेंथ वाला मेंबर बनेगा। एक चीज़ और आपको याद रखनी है, वो ये हो जाएगा आप लोगों का, ध्यान से देखो कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 है ना, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 इसका आयोजन 1992 में है ना। एक सेकंड का समय दीजिए बस मेरे को, एक सेकंड रुक जाओ बस, है ना। हाँ ये सच है, ये मैं कह रही हूँ इसमें चैट बॉक्स में ही बैठे रहो कुछ देर। चलो हाँ, 1992 में है ना, अगर आप बात करोगे आसियान की, अगर हम बात करते हैं तो इंडिया के साथ जो रिलेशन है वो शुरू कब होते हैं? 1992 में। 2022 की अगर हम बात करेंगे तो 2022 में कितने साल पूरे हो जाएंगे? तो 2022 में 30 साल पूरे हो चुके हैं, है ना, आसियान के साथ हमारे रिलेशंस को, ठीक है। इतना आप लोगों के लिए सफिशिएंट। अच्छा, एक बात और याद रखिएगा, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 है ना, इसका आयोजन जो किया जाएगा वो कब से कब तक? तो 13 से लेकर के 15 फरवरी तक, बस ये याद रखना है ना, 13 से लेकर के 15 फरवरी तक, ठीक है। इतना आप लोगों के लिए काफ़ी है। कहाँ पर आयोजन किया जाएगा? तो दुबई में आयोजन किया जाएगा, ठीक है, दुबई में आयोजन किया जाएगा। आगे चलते हैं, सीवर की 100% यांत्रिक सफाई सुनिश्चित करने के लिए किसके द्वारा नमस्ते योजना को शहरी निकायों तक विस्तारित करने की घोषणा करी गई है? मैंने ऑलरेडी आप लोगों को पढ़ाया हुआ है नमस्ते, है ना, आप बोल नहीं सकते N A M E S T E, नमस्ते योजना के बारे में। जो सीवर टैंक्स होते हैं उनमें जो सफाई कर्मचारी होते हैं तो कुल मिलाकर के उन्हें हाथ से मैला ना ढोना पड़े। मैंने आप लोगों को बताया था कि उनको सफाई जो है वो हाथ से ना करनी पड़े, सारी चीज़ें मशीन से हो जाए, इस चीज़ का प्रयास जो है वो गवर्नमेंट कर रही है, सरकार कर रही है, ठीक है। उसके लिए एक स्कीम को शुरू किया गया है जिसका नाम क्या हो जाएगा? नमस्ते, ठीक है। ये जो ब्रह्मास्त्र बैच वाले हैं ना, बाय गॉड जब तुम लोग बैच बाय करते हो ना तो सबसे बड़ी बात है कि उसका प्लानर चेक किया करो, है ना। और जो उल्टी सीधी बातें बोल रहे हो तुम लोग टेलीग्राम पर, तो क्या तुम ये बताओ मुझे कि तुम पढ़े लिखे हो?
है ना। बुरा ज़रूर लगेगा, लेकिन मेरा आप सभी से क्वेश्चन है कि क्या तुम पढ़े लिखे हो जो मचा रहे हो यहाँ पर तांडव, है ना। इसमें जो आपका प्लानर दिया है, प्लानर के अकॉर्डिंग मेरी क्लास जो है वो 20 फरवरी को है, है ना। बीच में घुस के क्लास कहाँ से ले लूँ मैं, हमारी तरह थोड़ी ना कि मतलब आ जाओ घुस जाओ करके वाला सीन, है ना, पॉसिबल ही नहीं है। तो पहले प्लानर चेक करो। और आज वाकई थोड़े नहीं, आज बहुत ज़्यादा अराजक तत्व हैं, लेकिन ये ओपन प्लेटफॉर्म है। मैं रिक्वेस्ट उन्हीं से करूँगी कि बच्चा जो लोग पढ़ रहा है वो पढ़ो, है ना। ऐसे तो भटकाने के लिए बथेरे मिलेंगे तुम्हें, लेकिन ज़िंदगी में एक बात हमेशा याद रखना कि साथ आपका कोई नहीं देने का, ठीक है। अगर आप अकेले हैं इसका मतलब आप सब कर सकते हैं, और अगर आप किसी पर डिपेंड हैं, यानी आपको किसी का साथ है, आपके पास किसी का सहारा है, तो इसका मतलब आप अपने आप को हमेशा कमज़ोर और अपने आप को हमेशा हारा हुआ ही महसूस करोगे। अकेले खड़े होने की हिम्मत रखो, बात खत्म। सहारा हमेशा इंसान को कमज़ोर करता है, वो चाहे एक्स वाई जेड किसी का भी हो, सिवाय माता पिता का छोड़ करके, ठीक है। इस चीज़ को दिमाग में बिठा लेना। आपको लगे कि ना वो मेरा है, वो मेरी है, वो मेरे लिए ये करेगा, वो मेरे लिए ये करेगी, कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता, ठीक है। हाँ, तो दिमाग में इस चीज़ को बिठा लेना। अकेले हो तो सब है, संग अगर किसी का होगा तो हमेशा तुमको कमज़ोर करेगा, हमेशा तुम्हारे अंदर डर पैदा करेगा, ठीक है। चलो आ जाओ <clears throat> क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा आप लोगों का? केंद्र सरकार जितने लोग आंसर कर रहे हैं, ठीक है, आंसर आप लोगों का क्या बनेगा? आंसर आपका बनेगा, हाँ बिल्कुल भाई आयुषी बेटा, हाँ ठीक है, सांस ले लो अब। चलो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आप लोगों का आंसर क्या हो गया? एकदम 110%, ठीक है, जिनका आंसर सेंट्रल गवर्नमेंट है। आप लोगों ने नमस्ते ऑलरेडी पढ़ा होगा, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है। अच्छा, ये स्कीम जो शुरू करी गई थी वो किसके द्वारा? तो ministry of social justice and empowerment के द्वारा इसको शुरू किया गया था। बस दोनों मंत्रालय के नाम आप याद रखिएगा, कौन कौन से हो जाएंगे। तो नमस्ते की अगर हम बात करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है ministry of social justice and empowerment और ministry of housing and urban affairs, है ना। तो दोनों मंत्रालय के नाम याद रखिएगा, मंत्रालय के नाम जो है वो हो सकता है पूछ ले। 11 से 19 फरवरी तक मुंबई के आज़ाद मैदान में राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2023 का आयोजन कर रहा है, और ये कौन करेगा? तो केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय यानी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ठीक है। 11 से लेकर के 19 फरवरी तक मुंबई के आज़ाद मैदान में राष्ट्रीय कला महोत्सव, अलग से क्वेश्चन नहीं बनाया मैंने, इसी में ऐड कर दिया, नेशनल कल्चर फेस्टिवल, ठीक है, नेशनल कल्चर फेस्टिवल। आगे चलते हैं, गर्भवती महिलाओं का पंजीकरण, प्रसव का रिकॉर्ड रखना, यानी कुल मिलाकर के जो वुमेन्स प्रेग्नेंट हैं उनके लिए, है ना। तो pregnant women record of delivery and digital record of vaccination, ये इसका ध्यान रखने के लिए you one you win portal को लॉन्च किया गया है। और यूविन पोर्टल को लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। किस मंत्रालय ने नई दिल्ली में लाल किले से 6 दिवसीय मेगा इवेंट यानी 26 से लेकर के 31 जनवरी तक, याद है किसी को, 26 से लेकर के 31 जनवरी तक भारत पर्व का उद्घाटन किया है। तो ये क्या हो जाएगा? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, या फिर अगर हम बात करेंगे तो पर्यटन मंत्रालय।
ऑनलाइन नागरिक सेवाएं प्रदान करने और पर्यावरणीय बुनियादी ढांचे की निगरानी के उद्देश्य से राष्ट्रीय शहरी प्रौद्योगिकी मिशन, याद है किसी को? राष्ट्रीय शहरी प्रौद्योगिकी मिशन, ठीक है, तो ये शुरू किया गया था किसके द्वारा? तो ये भी शुरू किया गया था केंद्र सरकार के द्वारा। साथ ही में किस मंत्रालय ने प्रसिद्धा फाउंडेशन के सहयोग से नई दिल्ली के कर्तव्य पथ में दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय कला महोत्सव, याद है किसी को? ध्यान से देखिएगा, दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय कला महोत्सव, दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय कला महोत्सव, इसका आयोजन जो किया गया वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा और भारतीय रेल मंत्रालय द्वारा, आप जानते ही हैं, अमृत भारत स्टेशन योजना को शुरू किया गया है, है ना। तो भारतीय रेल मंत्रालय द्वारा रेलवे स्टेशन आधुनिकीकरण की कौन सी योजना प्रारंभ करने की घोषणा करी गई है? तो ये याद रखिएगा कि अमृत भारत स्टेशन योजना, मैम बहुत फास्ट हो गया, बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बदलने के लिए किस मंत्रालय ने प्रज्वला चैलेंज, आपको याद आएगा मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा। साथ ही में अगर आप बात करोगे राष्ट्रीय शहरी प्रौद्योगिकी मिशन, इसको याद रखने की जरूरत वैसे है नहीं, ये किसके द्वारा शुरू किया गया? केंद्र सरकार के द्वारा। जब पीडीएफ मिलेगा तो एक बार आप सभी पढ़ लीजिएगा। आगे अच्छा ये रिवीजन वाला पार्ट है, फटाफट आप कर लोगे तो अच्छा लगेगा। ध्यान से देखो, किस राज्य द्वारा स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के उद्देश्य से 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए गए हैं? तो ये कहाँ पर लॉन्च किए गए हैं? तो ये लॉन्च किए गए हैं कर्नाटक में, ठीक है। वो मैं ऑलरेडी बहुत बार करवा चुकी हूँ, इसलिए मैंने स्पीड में पढ़ाया है ना। एक बार आप बैक में भी जाके देखोगे तो मिल जाएगा, और एक बार आप पढ़ोगे तब भी आपको समझ आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, रियल मैड्रिड ने किस स्थान पर अल हिलाल पर पाँच तीन से शानदार जीत के साथ ही रिकॉर्ड, है ना, पांचवी बार बनाया है और क्लब विश्व कप जो है वो अपने नाम कर लिया है। तो ये जो क्लब वर्ल्ड कप है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था कहाँ पर? तो मोरक्को में, यानी ऑप्शन आपका क्या बनेगा? डी, बिल्कुल ठीक है। आगे चलते हैं, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 की पदक तालिका में जो टॉप पर रहा है इस बार वो कौन सा रहा है? महाराष्ट्र। और हरियाणा की अगर हम बात करते हैं तो सेकंड पर रहा है हरियाणा। थर्ड की अगर आप बात करोगे तो जिसने इसको होस्ट किया है वो थर्ड पोजीशन पर रहा है। आगे चलते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, है ना, यहीं पर गड़बड़ हुई थी मेरे से, ठीक है, हाँ, तो इसको याद रखना, मैंने आईसीजी कर दिया था क्योंकि मैंने क्वेश्चन नहीं पढ़ा था, ठीक है। एनएसजी की अगर हम बात करते हैं, नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की अगर हम बात करेंगे तो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड और यूएस स्पेशल ऑपरेशंस फोर्स ने कहाँ पर तरकश अभियान का आयोजन किया है? ये जो तरकश अभियान है, है ना, तरकश अभियान है, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था चेन्नई में, यानी ऑप्शन आपका क्या बनेगा? ए, बिल्कुल ठीक है। फिर है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने बारह राज्यों में नए राज्यपाल और लद्दाख उपराज्यपाल संविधान के किस अनुच्छेद के तहत अपॉइंट किए हैं? तो बारह राज्यों के गवर्नर बदले हैं और एक आप जानते हैं कि लद्दाख, वहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो चेंज हुए हैं। आर्टिकल कौन सा बनेगा मैम? वन फाइव फाइव, है ना, आर्टिकल कौन सा है? वन फाइव फाइव यानी एक सौ पचपन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो जैसे लेफ्टिनेंट जनरल आपको केटी परनिक के बारे में मैंने बताया था, इनको अरुणाचल प्रदेश का गवर्नर बनाया गया है। ये डाटा है, एक बार आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगा।
ठीक है, जैसे अनु यहाँ से शुरुआत करोगे विश्वभूषण हरिचंदन से, तो ये आंध्र प्रदेश के थे, लेकिन इनको अपॉइंट किया गया छत्तीसगढ़ का गवर्नर। छत्तीसगढ़ की जो गवर्नर थी अनुसुईया उइके, उनको अपॉइंट किया गया मणिपुर का गवर्नर। और जो मणिपुर के गवर्नर थे ला गणेशन, इनको अपॉइंट किया गया गवर्नर ऑफ नागालैंड। अच्छा, फागू चौहान की बात करोगे तो बिहार के गवर्नर थे, लेकिन इनको अपॉइंट किया गया मेघालय का गवर्नर। और राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जो कि हिमाचल प्रदेश के थे, इनको अपॉइंट किया गया गवर्नर ऑफ बिहार। रमेश बैस की अगर आप बात करते हैं तो इनको गवर्नर अपॉइंट किया गया महाराष्ट्र का। और बी डी मिश्रा साहब की अगर आप बात करेंगे तो इनको लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट किया गया लद्दाख का। ठीक है, आगे चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के येलहंका के वायुसेना स्टेशन में एरो इंडिया 2023 के फोर्टीन्थ वाले एडिशन का उद्घाटन किया है? तो एरो इंडिया शो ये कहाँ पर आयोजित होता है? तो वैसे तो हर साल आपका कहाँ पर आयोजित होता है? बेंगलुरु। और बेंगलुरु की अगर हम बात करते हैं तो आंसर आपका क्या बनता है? ऑप्शन ए, यानी कर्नाटका आपका क्या है? हंड्रेड एंड टेन परसेंट। ठीक है, आगे चलते हैं। तो ये फोर्टीन्थ एडिशन है। अच्छा, श्री न्यायमूर्ति एन कोटेश्वर सिंह को हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का मुख्य न्यायाधीश अपॉइंट किया गया है? तो इनको अपॉइंट किया गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट का, श्री न्यायमूर्ति एन कोटेश्वर सिंह। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिस्टर अगर हम सॉरी जस्टिस सोनिया गिरिधर की अगर हम बात करेंगे तो जस्टिस सोनिया गिरधर गोकानी ये जज थी गुजरात हाईकोर्ट में, लेकिन इनको चीफ जस्टिस अपॉइंट किया गया है गुजरात हाईकोर्ट में। साथ ही में श्री जस्टिस संदीप मेहता ये जज थे राजस्थान हाईकोर्ट में, इनको CGI sorry CG chief justice appoint किया गया गुवाहाटी हाईकोर्ट में। अच्छा, श्री जस्टिस जसवंत सिंह ये जज थे उड़ीसा हाईकोर्ट में, लेकिन इनको चीफ जस्टिस बना दिया गया त्रिपुरा हाईकोर्ट का। और श्री जस्टिस एन कोटेश्वर सिंह ये जज थे गुवाहाटी हाईकोर्ट में और उनको चीफ जस्टिस बना गया है high court of Jammu Kashmir and Ladakh. आगे चलते हैं। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत कृषि कार्य समूह के पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक ये आयोजित करी गई है भोपाल में, इंदौर में, जयपुर में या फिर हैदराबाद में। तो सोचने वाली बात ही नहीं है, ये कहाँ पर आयोजित करी गई है? इंदौर में। Family ID one family one identity ये कहाँ पर शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है आपके सपनों के प्रदेश उत्तर प्रदेश में। विश्व यूनानी दिवस आप मनाते हैं, कब मनाते हैं? तो मैम इलेवेंथ ऑफ फरवरी को हम लोग विश्व यूनानी दिवस मनाते हैं। थीम आप सभी को याद रखनी है, यूनानी मेडिसिन फॉर पब्लिक हेल्थ, है ना, यूनानी मेडिसिन फॉर पब्लिक हेल्थ ये इस बार की थीम है। साथ ही में धरा, है ना, ये नदी शहरों के गठबंधन के सदस्यों की वार्षिक बैठक है, तेरह से चौदह फरवरी 2023 को आयोजित की गई है। और ये कहाँ पर आयोजित करी गई है? तो ये आयोजित करी गई है पुणे महाराष्ट्र में। ठीक है, आगे चलते हैं। टी ट्वेंटी इतिहास में टीम इंडिया के लिए सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज यजुवेंद्र चहल बन गए हैं। और ये जो यजुवेंद्र चहल है ये बिलोंग करते हैं कहाँ से, है ना? अगर हम बात करें यजुवेंद्र चहल की तो यजुवेंद्र चहल जो बिलोंग करते हैं ये कहाँ से बिलोंग करेंगे? दिल्ली है, हरियाणा है। बहुत सारे लोगों का आंसर हरियाणा आ चुका है। अरे गजब, क्लैपिंग होनी चाहिए भाई जिनका आंसर आ चुका है हरियाणा। महिला प्रीमियर लीग, जैसे आईपीएल की अगर हम बात करते हैं ना पुरुषों में, ठीक उसी तरीके से महिलाओं के लिए महिला प्रीमियर लीग, है ना, इसकी नीलामी में सबसे महंगी खिलाड़ी जो बिकी हैं वो कौन हो जाएंगी? तो वो हो जाएंगी स्मृति मंधाना।
है ना। तो स्मृति मंधाना का नाम आप सभी को ध्यान रखना है। आगे चलते हैं। अच्छा, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने खरीदा है 3.4 करोड़ में। वित्तीय शिक्षा संदेशों का प्रचार करने के लिए 2016 से हर साल वित्तीय साक्षरता सप्ताह या फिर फाइनेंशियल लिटरेसी वीक ये मना रहा है 2016 से। कौन? तो आरबीआई यानी reserve bank of India, RBI. Option आपका क्या बनेगा? बी, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अब थीम जो है वो गुड फाइनेंशियल बिहेवियर, यानी अगर मैं आपसे बात करूं तो आपका जो अच्छा फाइनेंशियल व्यवहार है वही आपको सुरक्षित रख सकता है। ये इस बार की इसकी क्या है, थीम है। ये होमवर्क है और उम्मीद है जितने ऑपरेशन आपको पता हो प्लीज़ एक बार आप सारे के सारे क्या कर दीजिएगा, एक्सप्लेन कर दीजिएगा। भारत द्वारा भूकंप प्रभावित तुर्किया सीरिया की मदद के लिए कौन सा अभियान चलाया गया? ये टेलीग्राम ग्रुप है, आप ज्वाइन कर सकते हैं daily current affair by SSC वाला के नाम से, ठीक है। पीडीएफ आपको तुरंत मिल जाती है वहाँ पर, daily current affairs by SSC वाला, daily current affairs, daily current affairs by SSC वाला, SSC वाला। ज्वाइन तभी करो जब तुम्हारी इतनी क्षमता हो कि तुम सुबह सात बजे उठ के क्लास ले सकते हो। मैं हमेशा आपसे ये कहती हूँ, टाइम पास मत करो, खुद के साथ धोखा मत करो, जेन्युइन तैयारी कर रहे हो तो जेन्युइन तैयारी करो, ठीक है। हाँ, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके हर सवाल का जवाब मेरे पास होता है, बस बात होती है वक्त की और बात होती है समय की, कि आप समय दिया करें। आप समय देते नहीं हैं, है ना, पहले ही शुरू हो जाते हैं, ऐ ऐ ऐ करते हो, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन मैंने कल भी होमवर्क में दिया था और बहुत सारे बच्चों का आंसर जो है वो आया था, तो कुछ नाम लेना बनता है ऐसा मेरे को लगता है ना, जो लोग आंसर करते हैं लाइक अप्रिशिएशन जो है वो मिलना चाहिए। तो मैं कुछ नाम बता देती हूँ आप लोगों को। जैसे कि एक क्वेश्चन था, हाँ, एक बुक का नाम लिखा था from east Pak to Bangladesh, है ना, ये किनके द्वारा लिखी गई थी? आरपी सिंह और हितेश सिंह के द्वारा। और बहुत प्यारा आंसर दिया। जैसे निशु राज की अगर मैं बात करूं, है ना, हाँ, डॉली है, डॉली के अलावा जैसे अंजलि निगम है, संस्कार है, कशिश है, इसके साथ ही जानवी है, हंटर गेमिंग भी कोई था। उसके अलावा जैसे श्रेया भारती है, श्रेया के अलावा जैसे महेंद्र हैं, अश्विनी है, दीक्षा है, अंशु है, प्रियांशु है, काजल है, जूही है, बी हैप्पी है, प्रिंस है, मोहम्मद अली हैं, शुभम कुमार मिश्रा थे, निशु राज हैं और वाजिद अहमद थे, है ना, वाहिद अहमद। बाकी तो भंडारे में आते हैं, कोई लेना देना ना है मैम पढ़ने लिखने से, पीडीएफ मिल जाए, पढ़ तो रहे हैं, आप पे एहसान कर तो रहे हैं, और क्या चाहिए ज़िंदगी में। खैर, आज का भाषण यहीं समाप्त करते हैं। मिलेंगे कल सुबह सात बजे एक नई एनर्जी नए जोश के साथ। कोशिश करेंगे कि कल से एडिटर भैया को यहीं बिठा के रखूं कि भाई तुरंत ब्लॉक कर, जो भी उल्टी सीधी हरकतें करे तुरंत, ठीक है। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें। जो भी डाउट हो, जो भी शक हो, जो भी शंका हो, जो भी परेशानी हो, टेलीग्राम पे पर्सनल मैसेज कर दो या फिर यहाँ पे कमेंट सेक्शन में मैसेज छोड़ दो। हर किसी का मैसेज सीन होता है, ये बात सच है। Thank you so much, bye bye, best of luck. Sandeep sir की इंग्लिश एडिटोरियल की क्लास है, उसमें आप सभी के सभी पहुंच जाओ। Bye bye, best of luck.